गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet नंबर 89। सब्जेक्ट आपका मैथमेटिक्स है, क्लास आपकी 9th है और ये worksheet है 22 फरवरी की। चैप्टर 8 है आपका क्वाड्रिलेटरल्स। तो ये देखो, a quadrilateral is called a parallelogram. Quadrilateral को हम पैरेललोग्राम कहेंगे अगर क्या है, both the pair of its opposite side are parallel. अगर दोनों क्या है, दोनों ही साइड जो हैं ये इस तरीके से पैरेलल हैं, ये और ये, ये और ये। Both the pair of opposite side are equal, ये पेयर जो है ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ठीक है। One pair of a side is parallel and equal, अगर वन पेयर जो है इक्वल भी है और पैरेलल भी है, ये दोनों इक्वल पैरेलल है, तो वो क्वाड्रिलेटरल हमारा क्या हो जाएगा, पैरेललोग्राम हो जाएगा। पैरेललोग्राम में opposite angle are equal, parallelogram में अपोजिट एंगल, जैसे कि अगर ये एंगल है तो ये एंगल दोनों क्या होंगे, अपोजिट एंगल जो हो जाएंगे वो इक्वल हो जाएंगे। Adjacent angles are supplementary, adjacent angle मान लो ये 60 है, ठीक है, तो एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री का मतलब है कि अगर दोनों को जोड़ करेंगे तो 180 आ जाएगा, ठीक है। मान लो ये 60 है तो 180 होना चाहिए, मान लो ये ए है तो A plus sixty is equal to one eighty होना चाहिए, यानी कि दोनों का एडजेसेंट ये है, ये एडजेसेंट है और ये अपोजिट है, ठीक है। तो ये कह रहा है supplementary. In a parallelogram diagonal bisect each other, यानी कि दो भाग में डिवाइड कर देता है, ठीक है। ये, ये आधा ये हो जाएगा, मान लो जो डायगोनल है वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, हाफ में डिवाइड कर देते हैं। चलिए समझते हैं। To decorate border of the board they want to cut a shape like parallelogram. तो ये देखो वो कह रहा है कि अब ऊपर ही बोला गया है कि जो 9th क्लास सी है वो अपने डिस्प्ले बोर्ड को डेकोरेट करना चाहती है और ये कॉन्सेप्ट वो यूज़ कर रही है। To decorate the border of the board they want to cut shape like parallelogram A B C D using a sheet of a different colours. What should be length of C और डी की लेंथ क्या होनी चाहिए। देखो ये हमारी क्या है, पैरेलल है, इक्वल होती है अपोजिट साइड्स, तो ये हमारी कितनी हो जाएगी, 3 सेंटीमीटर हो जाएगी, और ये वाली हमारी कितनी हो जाएगी, 5.5 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो आंसर क्या आ गया हमारा, 3 सेंटीमीटर एंड 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इन्होंने कहा सी डी, सी डी की लेंथ क्या है, सी डी हमारी क्या है, ये वाली है, ठीक है। तो देखो इसमें और इसमें भी ये देखो ध्यान देना है दोनों, आप, आप देखो कि इन दोनों में से कोई एक चुन ले, ठीक है। ऐसा नहीं देखना है कि सी डी पहले लिखा हुआ है तो सी डी की सी डी इसमें पहले है, ये सी डी है, ठीक है। बी सी की इसमें 3 है ये, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सी आ जाएगा। अब बी क्यों नहीं करना ये मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि अगर मान लो आप सी डी को अगर ये वाला लगा देते ना तो क्या होता, सी डी 3 हो जाता, ठीक है, और ये 5.5 हो जाता, तो गलत हो जाता ना। तो हमारा, हमें आपको सीरियल भी देखना है, रिस्पेक्टिवली का मतलब है जो पहले है वो पहले, जो बाद में है वो बाद में। तो आंसर आ गया सी, ठीक है। आप चलते हैं आगे। To cut parallelogram A B C D they are fixed, ये इस एंगल को 60 डिग्री कर दिया है, पैरेललोग्राम है, क्या होता है सप्लीमेंट्री, ये जो एंगल है ये हमारा कितना हो जाएगा, तो देखो ए, मैं मान लो मैं A plus sixty is equal to one eighty degree होना चाहिए, तो ये 60 उधर जाएगा 180 डिग्री, मैंने किया हुआ है अभी दिखाती हूँ, is equal to one twenty degree हो गया, A is equal to one twenty degree answer आ गया, ठीक है ना। तो हमारा इन्होंने पूछा क्या है, ये तो ओके, इन्होंने ये पूछा है कि एंगल बी क्या है, अपोजिट एंगल इक्वल है तो डायरेक्टली भी लिख सकते हो कि हमारा क्या है 60 डिग्री आ जाएगा, नहीं तो ऐसे कर सकते हो। ये देखो ये देखो ए प्लस डी क्या है, 180 डिग्री हो गया, है ना। फिर ये हमारा कितना आ गया, एंगल ए 120 डिग्री आ गया। तो एंगल अब अगर एडजेसेंट से देखें, एडजेसेंट से भी करें, angle A plus angle B, ठीक है, कितना हो जाएगा, ये 120 है तो ये डेफिनेटली 60 हो जाएगा। अगर ऐसे करके देखना है तो एंगल बी कितना हो गया, 60 हो गया। फिर एंगल ए तो अभी हमने निकाला ही था, एंगल ए हमने निकाला था, कितना आया था, 120 डिग्री आया था। अगले में पूछा हुआ है, इसमें 60 आंसर आ जाएगा, है ना, और इसमें 120 आ जाएगा, ठीक है, अगले वाले में। अब ये कहता है sum of the parallelogram were cut to the triangle such as, इस तरीके से कट कर दिए गए हैं। If B D is kept eight, B D जो है वो 8 है और ए सी जो है 6 है, तो ये जो डायगोनल्स है एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, हाफ में डिवाइड कर देते हैं। तो इसने पूछा कि भाई जो ए सी 6 सेंटीमीटर है तो ए ई कितना होगा, ये वाली हाइट कितनी हो जाएगी, ये वाली, ये वाली, जब ये 6 है, ये 6 है तो ये 3 हो जाएगी, ठीक है, और डी कितनी हो जाएगी, डी ये 8 है तो ये 4 हो जाएगी, ये 3 सेंटीमीटर हो गया और ये 4 सेंटीमीटर हो गया आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपने कर लिया है। तो ये हो गया हमारा A is equal to A C divide by two, three centimetre, ये इस तरीके से आप लिख लेंगे। इसको करने का तरीका इस तरीके से आप कॉपी में तरीके से करेंगे, ठीक है। तो ये सी आंसर हो गया इसका, ठीक है, ये आंसर बी हो गया सेकंड वाले का, फिर ए आंसर हो गया उसका नेक्स्ट का, फिर यहाँ पे आंसर बी हो गया, फिर उससे नेक्स्ट का आंसर सी हो गया। तो ये थी हमारी आज की worksheet. आई होप आपको समझ में आया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, have a nice day, may God bless you. Thank you so much for your love and support. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.